अगर पार्टनर्स ने फर्म के अंदर को यह वी एडवांस दिया है वो उसका लोन मना जाएगा और उसकी उपर भ्याज मिलेगा या नहीं मिलेगा यह आज का टोपिक ओकी तो अगर आपने देखना है अगर फर्म ने कोई डीड साइन की है डीड बनाया है तो इंट्रस्ट पार्टनर्स ने लोन लगाया है पैसा लगाया है उसकी उपर उसको भ्याज मिलेगा यह फर्म का खर्चा है तो यह हमारी अकांटिंग की निचर है जितना भी खर्चा है वो फर्म के लिए डैविट साइड में जाएगा तो इंट्रस्ट फर्म का खर्चा है फर्म के सबी खर्चों को प्रोफिट और लोस अकाउंट में डैविड करना होता है इसलिए इस एंट्री में हमने जो इंट्रेस्ट और लोन है वो फूस में ड्रास्फ़र कर दिया नेक्स्ट देखो जो interest on loan है वो balance sheet में कैसी दिखाऊगे balance sheet में क्योंकि ये firm की liability है इसी लिए ये balance sheet में liability side जितना loan का amount होगा interest भी उसके अंदर add करके total amount दिखाई जाएगी तो next देखो interest on loan है जो वो capital से बिल्कुल different है क्यों क्योंकि चाए firm के पास profit है चाए firm के पास loss है interest on loan हर case में दिया जाएगा और second point अगर deed absence है कोई deed silence है मीज़ कोई interest on loan के बारे में कोई return agreement नहीं बनाया तो firm ने partners को interest देना है loan पे 6% per annum तो ये question के according हम करेंगे different cases करेंगे कि interest on loan चाए question में profit है चाए loss है हमने उसकी accounting treatment कैसे करनी है जैसे question में दिखाया गया है A और B दो partner है उनकी capital 2,00,000,000 A की है 1,00,000 B की है तो A और B ने दोनों ने 1st July 2020 को A ने 30,000 loan दे दिया और B ने 10,000 loan दे दिया अब उनकी जो accounting treatment है accounting closing data है वो है कत्तिरी संपर इसका मतलब students A और B को दोनों को क्योंकि यहाँ पे कोई deed नहीं है कोई return agreement नहीं है पर्सेंटेस के बारे में इसलिए A और B ने जितना भी loan लगाया है उनको 1 जुलाई से लेके 30 दिसंबर तक पूरे 6 मिने का interest 6% पे मिलेगा according to Indian Partnership Act 1932 अब यह हमने cases की according करना है आपके पास यह चार case दिए गए है चारो case की अलग लग presentation होगी जैसे case 1 में आपके पास जो profit है वो 3000 है क्योंकि मैंने पहले भी बोला था कि जो भी interest on loan है वो charge against profit है इसलिए बच्चो जो interest on loan है वो हमेशा आपका profit and loss account में आएगा profit and loss appropriation account में नहीं आएगा तो case 1 के लिए आप यहाँ पे profit and loss यह देखो case 1 profit and loss account बनाया है कौन से date का कत्ती दिसंबर का ओके जितना profit है हमारे पास पहले profit लिखना है क्योंकि यह जो हमारे पास profit and loss account बनाया है यह debit side यह credit side debit side में firm के खर्चे credit side में firm की income हमारे पास income कितनी थी 3000 income हमने यहाँ पे लिख ली buy profit before interest on loan 3000 और यह देखो यहाँ पे हमने interest on loan लिखना है एक का कितना है एक यह नहीं लगाए थी 30,000 उसको 6% मिलेगा 6 मंत का जुलाई से लेकी दसंबर तक यह 900 आ गया ऐसी हमने भी का निकाल गया 300 आ गया तो total total interest on loan कितना आ गया 1200 तो यह देखो आप 3000 income है 1200 रिपिया interest on loan है income में से खर्चा less कर दो बाकी कितना बचा 1800 जो यह 1800 बैलन्स है यह आपने profit and loss appropriation account में दिखाना है यह partners को profit and loss appropriation account में divide किया जाएगा कि ए को कितना आएगा भी को कितना आएगा तो 1800 आप बैलन्स ट्रांसफर कर दो यह दे दिया आपका profit and loss appropriation account same date पहले बैलन्स ट्रांसफर करो जो net profit से निकला है by net profit यह balance है 1800 रिपिया तो यहाँ पे देखो question के अंदर question के अंदर जैसे कोई भी कोई भी अपना percentage नहीं था कि उनको किस ratio में amount मिलेगे किस ratio में profit मिलेगा अगर question के अंदर कोई profit distribution ratio नहीं है तो profit उनको equal मिलेगा जैसे यहाँ पे हमारे पास profit कितना आया था 1800 अठारा सो कितने partner है तो तो A को 900 चला गया B को 900 अपनी दिखाना कैसे है to profit transfer this is transfer to A's capital B's capital यह A's capital B's capital क्यों लिखा है क्योंकि A को जितना भी अपने partners को कुछ देना उनकी capital में transfer होगा ऐसे बच्चो case number two है case number two में आपके पास जो profit था वो 1200 साथ था ओकी 1200 अपने case number two में फिर profit and loss बनाओगे profit and loss 1200 profit दिखा दिया ऐसी उनका interest दिखा दिया हर case में चाए profit कम है चाए profit जादा है हर case में उनको decided amount interest on loan मिलेगा यह मिलेगा यह वैसी हमने लिख दिया 1200 जो देखो profit 1200 था खर्चा भी 1200 आगया कोई balance नहीं बचा अगर कोई balance नहीं 1200 माइनस 1200 जीरो तो अगर balance हमारे पास 0 है तो यहाँ पे profit and loss appropriation में transfer करने के लिए हमारे पास कोई amount नहीं है तो इस case में हमारे पास कोई profit and loss appropriation account नहीं बनेगा ओके अब देखो third case में हमारे पास जो profit दिया हुआ है वो 1000 दिया हुआ है ऐसी ही आप third case में फिर नेया profit and loss account बनाया हुए same data आपने लिख दिया 1000 net profit तो यहाँ यह debit side में same आपने interest loan loan दिखा दिया 1200 रुपिया तो dear students आप देखो हमारे पास जो खर्चा है वो 1200 रुपिया है income 1000 है तो income minus expenses यह हमारा loss हो गया loss अगर profit है तो वो credit side debit side में आएगा इस case में हमारे पास 200 रुपिया loss है 1200 minus 1000 यह 200 रुपिया यह partners को हमने credit side में दिखाना है कैसे by net loss transfer to is capital based capital कितना 200 रुपिया loss है 200 divided by 200 रुपिया दोनों का loss आगया तो last case देखो आप जिस question में जिस point की अंदर हमारे पास अगर loss दिया है पहले से loss दिया है तो आप चाहे loss है चाहे profit है इसको आप लिखे जाओगे net profit and loss account की अंदर case number 4 profit and loss account same बनेगा debit side credit side क्योंकि इस question में हमार loss है वो debit side आएगा ओकी already loss दिया हुआ है यह debit side आएगा लिखना कैसे है two loss before interest on loan 500 ओकी तो चाहे loss है चाहे profit है interest on loan हर case में मिलेगा same treatment है A का 900 B का 300 तो देखो पहले हमारा पहले से loss पढ़ा था 500 और दूसरा खर्चा कितना आगया 1200 तो यह total loss हो गया 700 चाहे total loss है चाहे profit है हम नही partners की capital में ही distribute करना है यह पूरा 1200 हो आगया इस case में हमारे पास कोई income नहीं है तो पूरा 1200 रुपिया अपने capital अकाउंट में जाएगा कैसे by net loss transfer to Ais capital कितना 1700 डिवाई to 850 एक आगया 850 वीक आगया it's okay dear students तो हमने इस question की समरी में क्या सिखा दो point सिखे है हमने इस question में दो point है कैसे कि जो interest on loan है वो interest on capital से बिल्कुल different है क्योंकि हर case में हर case का मतलब चाहे हमारे फरम की अंदर loss है चाहे profit है interest on loan partners को मिलेगा यह मिलेगा time की according और second case क्या है अगर deed silence है तो interest on loan 6% मिलेगा यह भी time की according निकालना है it's okay interest on loan हर case में partners को मिलेगा यह मिलेगा and third point क्या है main point क्या है इस वीडियो का कि जो interest on loan है वो हमेशा profit and loss में दिखाया जाएगा क्योंकि यह charge होता है against profit है यह profit and loss appropriation की amount नहीं है यह profit and loss की amount है ओके तो इसी त तरहां की मेरी वीडियो देखने के लिए subscribe my channel commerce classes by Nishu Mead it's okay